नमस्कार दोस्तों, मैं हूं nutrition guru sanjeev pandey और आप देख रहे हैं health खजाना। और दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं चीनी के बारे में और बहुत कॉम्प्लिकेटेड बातें नहीं करेंगे। मैं आपसे कुछ छोटे छोटे तथ्य, है ना, कुछ फैक्ट्स शेयर करूंगा चीनी को लेकर। सबसे पहले तो मुझे दुख के साथ आपको सूचित करना पड़ रहा है कि हमारे भोजन का जो सबसे हानिकारक तत्व है वो चीनी है। यानी कि हम जो भी चीजें खाते पीते हैं उसमें सबसे नुकसानदायक चीज, आपकी सेहत के लिए सबसे हानिकारक जो चीज है वो है चीनी। जी, अगर मैं यूं कहूं कि जो कुछ हम खा रहे हैं उन सब में अगर कहा जाए कि अगर किसी चीज पर आपको जहर का टैग लगाना है, टाइटल लगाना है, तो अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि वो चीनी पर ही लगाना पड़ेगा। जी दोस्तों, वो इतनी हानिकारक है। दो तीन छोटे छोटे फैक्ट्स आपके साथ शेयर करूंगा कि कैसे। देखिए, चीनी बनती किससे है? चीनी बनती है जी गन्ने से, गन्ने के रस से। गन्ना सेहत के लिए हानिकारक नहीं है, गन्ना फायदे की चीज है। लेकिन अगर आप ध्यान से सुने और समझें, अगर दो गन्ने का रस निकाला जाएगा तो आप एक बार में पी नहीं पाएंगे, इतना होता है। लेकिन जब आप एक गिलास दूध में एक चम्मच चीनी डालकर पीते हैं तो उस एक चम्मच चीनी के लिए कम से कम दस गन्ने लगते हैं। और जहां आप दो गन्ने का रस नहीं पी पा रहे, जो कि लाभप्रद है, फायदे की चीज है सेहत के लिए, वहां आप दस गन्ने से बनी हुई चीनी एक बार में खा ले रहे हैं। यानी कि बहुत ज्यादा मात्रा में कंज्यूम हो रहा है sugar. नंबर टू, उस रस को उस क्रिस्टल फॉर्म तक ले जाने के लिए, गन्ने के रस को जो चीनी जिस फॉर्म में हम खाते हैं, जो क्रिस्टल्स होते हैं, उसको क्रिस्टल फॉर्म तक पहुंचाने के लिए बहुत सारे केमिकल प्रोसेस के थ्रू गुजरना पड़ता है और उसमें बहुत से हानिकारक केमिकल्स का भी इस्तेमाल होता है उसको क्रिस्टलाइज करने में। लेकिन जब आप उसको यूज करते हैं, वो घुलती है, तो भी वो केमिकल्स उससे अलग नहीं हो पाते और वो उसके साथ ही हमारे शरीर में प्रवेश करते हैं।
मेरे ख्याल से इतना सा फैक्ट ही इस चीज के लिए काफी है कि हम थोड़े सजग हो जाएं और चीनी का इस्तेमाल जितना कम कर सकें उतना अच्छा। बहुत सारी जगहों पर बूरा मिलता है, खांड मिलता है, सेम वही उसी गन्ने का ही बाय प्रोडक्ट है वो, है ना। लेकिन जब वो चीनी में कन्वर्ट हो जाता है तो वो खतरनाक है। लेकिन आप खांड इस्तेमाल कर सकते हैं, बूरा इस्तेमाल कर सकते हैं, है ना, तो वो नुकसानदायक नहीं है। इसके अलावा जहां जहां आप चीनी को गुड़ से रिप्लेस कर सकते हैं वहां कर लीजिए। हिंदुस्तान में शायद ही कोई ऐसी जगह होगी जहां गुड़ नहीं मिलता, है ना। नॉर्थ इंडिया में बहुतायत है। तो जितना आप गुड़ से रिप्लेस करते हैं उतना रिप्लेस कर लीजिए। और जहां चीनी ही इस्तेमाल होनी है, जैसे रसगुल्ला गुड़ के शीरे में नहीं बन सकता, है ना, तो उन चीजों का इस्तेमाल कम से कम करें स्वाद लेने के लिए, ठीक है। और याद रखें, जितनी भी ऐसी चीजें हैं जो हाई कैलोरी प्रोवाइड करती हैं, है ना, हाई एनर्जी लेवल प्रोवाइड करेंगी, वो सब करीब करीब सेहत के लिए हानिकारक होती हैं, लेकिन वो सब स्वाद में आहा होती हैं, राइट। तो उसको सिर्फ स्वाद तक इस्तेमाल करें, स्वाद लिया, that's it. पेट भरने जैसी चीज के लिए उसको न इस्तेमाल करें, अन्यथा वो आपको इस्तेमाल कर डालेगी। समझ रहे मेरी बात? वो ऐसे ऐसे फिजिकल चैलेंजेस आपके लिए खड़े कर देगी कि जिनको पार पाना मुश्किल हो जाता है आज की लाइफ में, राइट। तो दोस्तों, इसलिए नहीं चीनी कम करना है कि आप डायबिटिक हो जाएंगे। याद रखिएगा, डायबिटीज का चीनी से नहीं कुछ लेना देना, ठीक है ना। उसका आपकी फिजिकल एक्टिविटी से, आपके पैनक्रियाज से लेना देना होता है। तो लेकिन चीनी करीब करीब हर हिस्से में नुकसान और नुकसान के सिवाय कुछ नहीं देती है। तो उसको अपनी जिंदगी से जितना दूर रखेंगे उतना अच्छा होगा। फिर मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद।